Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम बनाएँगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो चलिए मैं इसे आपको स्पून से उठा के दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल हलवाइयों जैसी बनी है ना, देखिए इसका कलर। तो चलिए देख लेते हैं इसे हमने कैसे बनाया है। इसके लिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम इमली ली है। ये बीज वाली इमली है। आपको अगर सीडलेस इमली मिलती है तो आप वही यूज़ करें। इसे मैंने दो घंटे तक गर्म पानी में भिगो कर रखा हुआ है। तो चलिए इसे साइड करके देख लेते हैं। एक कप मैंने गुड़ लिया है, जिसे क्रश कर लिया है। ये सौ ग्राम के करीब है। तीन बड़े चम्मच चीनी ली है, एक छोटा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा छोटा चम्मच काला नमक और आधा छोटा चम्मच सौंफ का पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भुना जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। दो पिंच हम इसमें हींग के डालेंगे और आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम इमली, ये जो हमने भिगो के रखी है, इसे बड़ी सी छलनी लगाकर छान लेंगे हम, क्योंकि हमें इसका स्मूथ सा पल्प चाहिए। इसमें बहुत ही रेश, इसे धोकर डाल देंगे अच्छे से बाउल को। इमली में बहुत सारे रेशे और बीज होते हैं, तो इसे हम अच्छे से छान लेंगे। ये देखिए, स्मूथ सा पल्प तैयार है, इसे हमने अच्छे से छान लिया है। अब हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। इसमें मैंने दो छोटे चम्मच तेल डाला है। कढ़ाई को गर्म करने के लिए हम गैस की फ्लेम ऑन कर लेंगे। कढ़ाई के गर्म होते ही हम इसमें आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे। ये देखिए, जीरा चटकने लगा है। अब हम इसमें दो चुटकी हींग डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है चटनी में। अब हम इसमें जो हमने इमली का पल्प तैयार किया छान कर, ये डाल देंगे हम इसमें। इसे अच्छे से मिक्स करके अब हम इसमें एक कप हम क्रश्ड गुड़ डाल देंगे। सौ ग्राम के करीब है ये। जितना आप इमली का पल्प लेंगे उतना ही आप इसमें गुड़ डालेंगे। इसे अच्छे से हिला लेंगे ताकि गुड़ डिज़ोल्व हो जाए। आप इसे क्रश करके ही डालें। ये देखिए, गुड़ डिज़ोल्व हो चुका है। अब हम इसमें तीन बड़े चम्मच चीनी के डालेंगे ताकि इमली और गुड़ का जो फ्लेवर है वो थोड़ा सा बैलेंस हो जाए चीनी से। अब हम इसमें नमक, सौंफ का पाउडर और काला नमक डाल देंगे। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। भुना जीरा और गरम मसाला डाल देंगे हम इसमें। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इस चटनी को अब हमने तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ी सी गाढ़ी नहीं हो जाती। इसे हम मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक पकाएँगे। ये देखिए, पाँच सात मिनट बाद ये कितनी गाढ़ी हो चुकी है। बस अब हम इस स्टेज पर गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। ये दो महीने तक भी ख़राब नहीं होती है। ये देखिए, बाउल में मैंने इस चटनी को निकाल लिया है। आप भी इसे ज़रूर बनाएं, बहुत ही TASTY बनती है। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसे दही भल्ले, चाट पापड़ी किसी पर भी डालकर।